नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सीएए के खिलाफ मुर्शिदाबाद में ममता बनर्जी का दावा, लुंगी पहनकर बीजेपी कार्यकर्ता कर रहे थे पत्थरबाजी। जी हां, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर देश भर में प्रदर्शन किया जा रहा है। शुक्रवार को उत्तर प्रदेश, दिल्ली समेत कई राज्यों में प्रदर्शन हुए। नागरिकता कानून के विरोध में पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में भी प्रदर्शन हुई। इसको लेकर सीएम ममता बनर्जी ने यह दावा किया कि इस प्रदर्शन में बीजेपी कार्यकर्ता लुंगी पहनकर पत्थरबाजी कर रहे थे। सीएम ममता बनर्जी का कहना है कि पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। वह लुंगी टोपी पहनकर पत्थरबाजी कर रहे थे। स्थानीय लोगों ने इन पत्थरबाज बीजेपी कार्यकर्ताओं को पकड़ लिया और पुलिस को सौंप दिया। मैंने पहले ही बीजेपी के प्लान के बारे में बताया था। नागरिकता और एनआरसी ही नहीं, अब एनपीआर को लेकर भी केंद्र राज्य आमने सामने, अप्रैल से होगा इसका सर्वे। जी हां, नागरिकता संशोधन कानून सीएए को लेकर और राष्ट्रीय नागरिक पंजी यानी एनआरसी को लेकर देश भर में हंगामा मचा हुआ है। कई राज्यों में लोग इस कानून को लेकर केंद्र सरकार का विरोध कर रहे हैं। इसी बीच मोदी सरकार ने राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी एनपीआर की तरफ अपने कदम बढ़ा दिए हैं। इस प्रक्रिया के लिए गृह मंत्रालय ने कैबिनेट से तीन हजार नौ सौ इकतालीस करोड़ रुपए की मांग की है। एनपीआर का मकसद देश के सामान्य निवासियों की व्यापक पहचान का डेटाबेस बनाना है। इस डेटा में जनसांख्यिकी के साथ बायोमेट्रिक जानकारी भी होगी। हालांकि सरकार की राह आसान नहीं होगी, क्योंकि जिस तरह गैर भाजपा शासित राज्य सीएए और एनआरसी का विरोध कर रहे हैं, वह एनपीआर प्रक्रिया की राह में भी रोड़े अटकाएंगे। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बाद केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने एनपीआर पर जारी काम को रोक दिया है। केरल के मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि सरकार ने एनपीआर को स्थगित करने का फैसला लिया है। ऐसी आशंका है कि इसके जरिए एनआरसी लागू की जाएगी। मलेशिया के pm को भारत की दो टूक, नागरिकता कानून हमारा आंतरिक मामला। जी हां, विदेश मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा कि नागरिकता संशोधन कानून भारत का पूरी तरह से आंतरिक मामला है और इसका देश के किसी भी नागरिक पर असर नहीं पड़ेगा। मलेशिया के प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद के इस बयान को लेकर हाल ही में की गई टिप्पणी के संदर्भ में यह बयान सामने आया है। मंत्रालय ने दो टूक कहा है कि महातिर का बयान तथ्यात्मक रूप से पूरी तरह गलत है और उन्हें हमारे अंदरूनी मामलों पर बयान देने से बचना चाहिए। मंत्रालय ने कहा कि मीडिया खबरों के मुताबिक मलेशिया के प्रधानमंत्री ने एक बार फिर हमारे आंतरिक मामले पर बयान दिया है। नागरिकता संशोधन कानून तीन देशों के प्रताड़ित अल्पसंख्यक शरणार्थियों को फास्ट ट्रैक आधार पर नागरिकता देने का प्रावधान है। इस कानून में किसी भी भारतीय पर असर नहीं होगा और न ही धर्म के आधार पर किसी को नागरिकता से वंचित रखा जा रहा है।